जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 23 मार्च और 24 मार्च के कुंभ राशिफल के बारे में। ये दो दिन कुंभ राशि के लोगों के लिए कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति कैसी होगी, चंद्रमा की स्थिति कैसी होगी और आपके जीवन में उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या में कैसा रहेगा, क्या लाभ होगा, क्या हानि होगी, कहाँ सावधानी रखनी है और कहाँ सबसे अधिक आपके लिए लाभदायक स्थितियाँ बनेंगी। तो आपसे निवेदन है, पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो बेल का आइकन है उसको ज़रूर दबाएं, इससे हमारी सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकेंगी। तो चलिए जान लेते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि, क्या नक्षत्र, क्या योग बनेगा। तो 23 मार्च की बात करते हैं। कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि है और पूर्व भाद्रपद नक्षत्र रहेगा जो सुबह तक है, उसके बाद उत्तर भाद्रपद लग जाएगा। इस दिन शुभ नाम का योग बन रहा है। ये सोमवार का दिन है। सूर्य जो है वो मीन राशि में चल रहे हैं और चंद्रमा शाम साढ़े सात, साढ़े छः बजे तक कुंभ राशि में रहेंगे, उसके बाद मीन राशि में प्रवेश करेंगे। 24 मार्च की बात करते हैं। कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि है, उत्तर भाद्रपद नक्षत्र है, सुबह चार बजकर उन्नीस मिनट तक, उसके बाद रेवती नक्षत्र लग जाएगा। शुक्ल नाम का योग बन रहा है, ये मंगलवार का दिन है। सूर्य मीन राशि में और चंद्रमा भी मीन राशि में है, तो यहाँ सूर्य और चंद्र की युति भी हो रही है। तो ये ग्रह नक्षत्रों की स्थिति है और इसके आधार पर हम देखेंगे कि ये जो दो दिन है ये किस तरह से आपके लिए विशेष हो सकते हैं, क्या आपको उपाय करने चाहिए और कहाँ कहाँ आपको सावधानी रखनी है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, ये लग्न और चंद्र पर आधारित है और यहाँ अगर हम चंद्रमा की बात करें तो चंद्रमा दो दिनों में आपके दो भावों को सक्रिय कर रहे हैं। जो 23 मार्च का दिन है उस दिन चंद्रमा आपकी लगन में होंगे, यानी आपके लगन को प्रभावित करेंगे। लगन आपकी सक्रिय, पहला भाव सक्रिय रहेगा। उसके बाद 24 मार्च को आपका द्वितीय भाव, धन भाव आपका सक्रिय रहेगा, वाणी भाव। और इन्हीं भावों में ग्रह जो बैठे हुए हैं उन्हीं के आधार पर हम ये दो दिनों की चर्चा करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले बात कर लेते हैं 23 मार्च की। 23 मार्च का जो दिन है, यहाँ 23 मार्च के दिन दोपहर साढ़े बारह बजे तक चतुर्दशी तिथि है, उसके बाद अमावस्या लग जाएगी और चंद्रमा आपके लगन में है जो की शाम को साढ़े छः बजे तक है। तो देखिए, स्थितियां तो यहाँ आपके लिए काफ़ी अच्छी बनती हुई दिखाई दे रही हैं। सोमवार का दिन है, भगवान शिव का दिन है और यहाँ जो चतुर्दशी तिथि है उस पर भी आपके लिए अच्छे लाभदायक योग बन रहे हैं। तो स्थितियाँ जो जीवन में होंगी वो काफ़ी अच्छी इस समय देखने को मिलेंगी। ये ऐसा समय होगा जब आप अपने ज़िंदगी के प्रति आपका नज़रिया बदलेगा। कुछ ऐसी बातें आपको इस समय देखिए परेशान भी कर सकती हैं जिनके बारे में आप सोचें कि आप पहले से आपने ये बातें क्यों नहीं जानी।
यहाँ आप अपने व्यवहारिक और तर्कसंगत बातों की ओर अपना रुझान महसूस करेंगे। शायद कोई ऐसा अनुभव आज आपको अपनी किसी राय को बदलते जिससे आपको परिणाम, जिसके परिणाम स्वरूप आपको लाभ की प्राप्ति भी हो। तो लोग आपके इस बदलाव को सराहेंगे भी। और देखिए, कभी-कभी जो ज़िंदगी में बदलाव होते हैं, चाहे वो विचारिक, विचारों के हों या व्यवहारिक हों, वो बहुत ज़रूरी होते हैं। एक तो हमें अपने विचार समय के अनुसार बदलते रहना चाहिए। तो ये ऐसा ही समय होगा, एक तो परिवार के साथ वक्त ज़्यादा बिता पाएंगे आप और थोड़ा सा सचेत भी रहेंगे अपने काम को लेकर भी और अपने परिवार को लेकर भी, जो एक बहुत अच्छी बात है। करियर की अगर बात करें तो इस समय आप अपने काम के बारे में, जो भी आप काम करते हैं उसके बारे में गंभीरता से विचार करेंगे। बिना सोचे समझे अपने काम को बदलने की बिल्कुल ना सोचें। अगर आपके मन में ऐसी बातें चल रही हैं कि क्यों ना अपने काम को बदला जाए, जो आप करते हैं उसमें अच्छा प्रॉफिट नहीं हो रहा है तो आप क्यों ना कोई दूसरा काम शुरू किया जाए, तो ऐसी गलती बिल्कुल ना करें। बेशक आपको अभी जो आपके मन मुताबिक परिणाम नहीं मिल रहे हैं, लेकिन आपको इसी काम से जुड़े रहना है, इसी काम में मेहनत करनी है। मेहनत का फल ज़रूर आपको मिलेगा, चाहे देर से ही मिले। व्यवसायिक मौके आपके रास्ते में आ सकते हैं इन, इस समय में, लेकिन उसके बारे में जो निर्णय लेना है उससे पहले भली प्रकार से सब कुछ सोच लेना है। इस दिन देखिए, जो आपकी जो रूटीन होगा, जो आपकी दिनचर्या होगी, वो ठीक-ठाक ही रहेगी। बहुत अधिक लाभदायक तो हम नहीं कर सकते। हालांकि देखिए, चंद्रमा की स्थिति तो काफ़ी अच्छी है, जो कि प्रथम भाव में है, तो व्यक्तित्व तो आपका ज़रूर निखरेगा, आपके विचारों से आपका व्यक्तित्व निखरेगा, प्रभावशाली व्यक्तित्व आपका रहेगा। अपने बच्चों की तरफ आप बहुत अधिक ध्यान देंगे, उनकी पढ़ाई पर भी ध्यान देंगे और अपने परिवार की जिम्मेदारियों को बखूबी निभाएंगे। लेकिन जहाँ तक कार्य क्षेत्र की बात है तो वो थोड़ा धीमी गति से चल सकता है, क्योंकि देखिए अभी हालात भी ऐसे चल रहे हैं कि यहाँ अच्छी स्थितियाँ होने के बावजूद आपका काम, कार्य क्षेत्र का जो हाल है वो अभी ऐसे ही थोड़ा रुक रुक कर देखिए आगे बढ़ने वाला है। तो इससे आप घबराएं नहीं, जल्दी ही आपकी जो गाड़ी है वो पटरी पर दौड़ेगी और आप अच्छे से लाभ की प्राप्ति कर पाएंगे। प्रेम जीवन भी इस समय बहुत अच्छा रहेगा। परिवार के साथ कुछ ज़रूरी बातों पर आप फैसला ले सकते हैं, तो समय काफ़ी अनुकूल है। अब हम 24 मार्च की बात करते हैं तो देखिए 24 मार्च का जो दिन है, एक तो अमावस्या का दिन है और चंद्रमा दूसरे भाव में है, मीन राशि में, सूर्य भी मीन राशि में है। एक तो चंद्र और सूर्य की युति हो रही है। दूसरी अमावस्या का दिन है, भगवान शिव को पूजने का दिन है, पितरों का दिन है, तो अमावस्या तिथि का होना भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। और ये जो अमावस्या है ये सोमवती अमावस्या है।
मंगलवार मंगलवार को अमावस्या पड़ रही है। तो ये जो अमावस्या होगी, वैसे तो देखिए ये जो अमावस्या है ये दो दिन मनाई जाएगी, तेईस और चौबीस को। तो इसे आप सोमवती अमावस्या भी कहते हैं, जो कि श्राद्ध की रस्मों के लिए बहुत उपयुक्त होती है। तो इस अमावस्या के दिन आप भी कुछ उपाय ऐसे कर सकते हैं जो आपके लिए बहुत ही उपयुक्त रहने वाली है, और जिससे आप अपने लिए कुछ पॉजिटिव अपने लिए कुछ मांग सकते हैं। तो यहाँ देखिए चंद्रमा द्वितीय भाव में है, वाणी भाव में, तो आपकी वाणी पर प्रभाव पड़ेगा, आपकी वाणी में मधुरता रहेगी। आप अपनी वाणी से अपने परिवार के लोगों का दिल भी जीतेंगे और दोस्तों के साथ भी काफ़ी घुल मिल कर बातें करेंगे। चाहे आप बातें किसी नेट के माध्यम से ही करें, लेकिन वार्तालाप आपका ज़रूर इस समय होता रहेगा। इस दिन देखिए आप एक काम ज़रूर करें, इस दिन आप जो ये अमावस्या का दिन है, आप चाहे वो आप सोमवार को अमावस्या करते हैं या फिर मंगलवार को करते हैं, इस दिन आप एक नारियल लें और उसे अपने ऊपर से सात बार उतार कर पानी में प्रवाहित ज़रूर करें। इससे आपके ऊपर शनि के दोष और कैसा भी दोष हो वो कम होगा और बहुत लाभकारी रहेगा। इस उपाय को आप अमावस्या के दिन ज़रूर करें और अगर आप प्रत्येक अमावस्या के दिन करते हैं तो निश्चित तौर से आप जो परेशानियां आपके पास हमेशा आती रहती हैं वो परेशानियां कम होंगी। धन के मामले में ये समय अच्छा है, आपके खर्चों में कमी आएगी, खर्चा ना के बराबर आप इस समय करेंगे, जो एक बड़ी ही अच्छी धन को बचाने की देखिए पहल है। खर्चे कम होंगे तो जो इनकम है वो सेव रहेगी, तो खर्च कम करना यहाँ अच्छा रहेगा। विद्यार्थियों की अगर बात करें तो विद्यार्थी भी इस समय अपनी पढ़ाई से मन भटकाएंगे ज़रूर, इधर उधर की बातों में मन लगा सकते हैं। तो आप थोड़ा समय आप परिवार को भी दें, बच्चों के लिए ये हिदायत है, और अपनी पढ़ाई पर भी फोकस करें आप तो अच्छा रहेगा। जो प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं वो अपने जी जान से तैयारी ज़रूर करें, क्योंकि ये ऐसा मौका होगा आगे आने वाले समय में कि जो भी प्रतियोगी परीक्षा में बैठने वाले हैं उनके लिए उनके रिजल्ट बहुत ही पॉजिटिव मिल सकते हैं। आपको इस समय सुख समृद्धि का आशीर्वाद प्राप्त हो सकता है, तो ज़रूर आप इस काम को करें। इसके अलावा देखिए मंगल भी राशि परिवर्तन कर चुके हैं 22 मार्च को, जिसका प्रभाव भी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ शनि और मंगल एक साथ हुए हैं और शनि आपकी राशि के स्वामी हैं, इसीलिए ये महत्वपूर्ण हो जाता है। शनि और मंगल की जो युति होती है वो अंगारक दोष का निर्माण करती है और जिसे द्वंद्व योग कहा जाता है। तो इसका जो प्रभाव है वो 4 मई तक रहेगा। 15 अप्रैल के बाद 15 अप्रैल तक थोड़े से परेशानी ज़रूर हो सकती है, लेकिन उसके बाद आप काफ़ी अच्छा आपके लिए यहाँ इसका प्रभाव पड़ने वाला है, जो आपके जीवन में अभी से आपको दिखाई देना शुरू हो जाएगा।
तो एक तो देखिए, आपको स्वास्थ्य संबंधी परेशानियाँ हो सकती हैं, स्वास्थ्य का आपको अभी से ध्यान रखना होगा। कोई संक्रमण, कोई अगर आपको कुछ श्वसन रोग है तो आपको ज़्यादा केयरफुल होना पड़ेगा। और अगर किसी तरह के संक्रमण से आप जल्दी ही परेशान हो जाते हैं तो भी आपको ज़्यादा सावधान रहना होगा। देखिए, सावधान रहना, सतर्क रहना, ये बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती है, क्योंकि आपकी जो सतर्कता है वो आपको हर चीज़ से बचा सकती है, इसीलिए सावधान ज़रूर रहें। तो ये दोनों ही दिन आपके लिए देखिए अच्छे रहने वाले हैं। कार्य क्षेत्र की हम बात नहीं करेंगे, कार्य क्षेत्र अभी रुक रुक कर चलेगा, क्योंकि देखिए अभी जो स्थितियाँ हमारे यहाँ हैं उन स्थितियों को आप भली प्रकार जानते हैं। ऐसी स्थिति में जो रोज़गार हैं वो भी बंद हैं और देखिए जो मल्टीनेशनल कंपनीज़ हैं वो भी बंद हैं, लेकिन फिर भी धीरे धीरे सामान्य सब कुछ होगा, आर्थिक स्थिति सामान्य होगी। तो ये समय अपने माता पिता के साथ, अपने बच्चों के साथ, अपने परिवार के साथ बिताने का वक्त है। अच्छे से इस वक्त को एंजॉय करें और अपने और अपने परिवार के प्रति केयरफुल रहें। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।